Hello friends, welcome to Genius Academy. Twenty second November के क्विज का Solution देखिए। जो फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बाकी लाइक और शेयर कर दे। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिमिट x tends to 2 ये दिया है आपके पास। देखिए अगर मैं इस क्वेश्चन में डायरेक्ट 2 डाल देती हूँ तो क्या हो जाएगा, 2 पुट करने से ये 0 बाय 0 फॉर्म बन जाएगी। तो अगर 0 बाय 0 फॉर्म बनेगी तो आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ यहाँ पे मेथड अप्लाई करना पड़ेगी। जैसे मैं मेथड अप्लाई कर लेती हूँ rationalise, x square minus four limit x tends to two root three x minus two whole root x plus two, और रैशनलाइज किससे कर देते हैं, आपको पता है डिनोमिनेटर से ही करना है, बस साइन चेंज कर, कर देना है। और नीचे भी ऐसे ही। अब देखिए ये तो आपका ऐसे ही आएगा, ये a square minus b square है तो हम ए प्लस बी और ए माइनस बी लिख के बाकी एज इट इज लिखिए, न्यूमिनेटर एज इट इज आ गया। डिनोमिनेटर में फॉर्मूला बन गया a square minus b square which is equal to a minus b. तो मैंने माइनस बी ओपन कर दिया साइन। अब क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे टू और ये फोर, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये आपका बन जाएगा, ये इतना जो बन जाएगा वो बन जाएगा टू एक्स माइनस फोर। तो टू अगर आप कॉमन लेके आते हैं डिनोमिनेटर से, जिससे ये कैंसिल हो जाएगा। That means आपके सब पास लिमिट तो आई रही थी एक्स टेंड्स टू टू। अब बाकी में क्या करेंगे, लिमिट पुट करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, two plus two four, six minus two four, and यहाँ भी फोर और ओवर नीचे क्या हो गया टू। दैट मीन्स ये कितना बन गया टू, ये भी बन गया टू, तो फोर हो गया, तो four into four by two, तो कितना हो गया आपका एट, आपका फाइनल आंसर। नेक्स्ट देखिए डिफरेंशिएट करना है with respect to x, five multiply differentiate with respect to x, इसको मैं ऐसे लिख लूं टू एक्स की पावर थ्री। अब देखिए अब आपको पता होगा a raise to power log a n किसके इक्वल होता है, एन की इक्वल, तो मेरा ये बन रहा है और मेरा एन क्या है, x raise to power three, that means five into मुझे डिफरेंशिएट करना है सिर्फ x raise to power three का, तो कितना हो गया fifteen x square. Four persons are to be chosen at random from a group of three men, two women and four children. The probability selecting one man, one woman and two children. देखिए आपके पास टोटल कितने हैं, देयर आर, आप इनको ऐड कर दीजिए नाइन पर्सन्स, जिसमें से three man, two women and four children है। Out of these nine person, four Four person can be selected, that means total nine है। Out of this four person can, out of nine person four person can be selected. तो कितना हो गया, इसको सॉल्व कीजिए, ये आएगा 126 बेस। आपको क्या करना है, प्रोबेबिलिटी निकालनी है, one man one women and one two children. तो that means सबसे पहले तो आप देखिए थ्री मैन में से वन मैन ले लिया, टू वुमेन में से वन वुमेन लेने और फोर चिल्ड्रन में से वन टू चाइल्ड चिल्ड्रन लेने हैं, तो ये हो जाएगा आपका। ठीक है, तो इसको भी अगर आप सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा थर्टी सिक्स। तो हमें क्या पूछा है, रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी क्या होती है, favourable cases upon total number of cases, which is equal to two by seven. Next देखिए, आपको पोलर फॉर्म फाइंड आउट करनी है इसकी, तो ये पहले ठीक करना पड़ेगा कॉस पाई बाई थ्री और साइन पाई बाई थ्री की वैल्यू पुट करके। तो iota minus one half plus iota root three by two, two को ऊपर ले जाइए, two iota minus two one plus iota root three, इतना हो गया। अब क्या करेंगे हम, रैशनलाइज करेंगे इससे one minus iota root three. अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा, तो that means ये हो गया रूट थ्री माइनस वन। अगर मैं कॉमन ले लूं ऐसे अलग अलग करके, आयोटा वाला अलग और दूसरा रियल नंबर अलग, ऐसे हो गया। That means ये हो गया root three minus one by two plus iota वो root three plus one by two. ये है आपका जो आपका एग्जैक्ट जेड निकलता है, एक्स प्लस आयोटा वाई। अब हमें पता है तो मॉडुलस ऑफ जेड भी निकालना है, तो मॉडुलस ऑफ जेड निकाले के क्या होता है, x square plus y square. तो that means ये है एक्स स्क्वायर और ये है वाई स्क्वायर, तो ये हो गया आपका three plus one minus two into A B over four, and similarly यहाँ भी three plus one plus two root three by four. तो अब सॉल्व कीजिए, ये कितना हो जाएगा eight by four which is equal to root two eight mod of z. अब हमें अल्फा निकालना है, जो थीटा अल्फा जो एक्यूट एंगल है किसमें, टेंजेंट अल्फा इक्वल टू आपको पता होगा imaginary of z over real of z. ये करते हैं जिससे आपका सॉल्व हो जाएगा। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे टू टू कैंसिल हो रहा है, ये वन था, तो one plus one by root three और one minus one by root three, ऐसा कर दिया मैंने। क्यों किया ऐसा, क्योंकि मुझे पता है ये होता है पाई बाय फोर और वन बाय रूट थ्री कितना होता है टेंजेंट पाई बाय सिक्स। नीचे भी यहाँ भी वैसे ही हो जाएगा one minus tangent pi by four one multiply tangent pi by six. ऐसा क्यों किया, क्योंकि फॉर्मूला हमें पता है tangent A plus B over tangent one minus tangent A tangent B, एक फॉर्मूला होता है।
तो क्या बनेगा ये, tangent alpha equal to tangent A plus B, A plus B which is equal to tangent alpha tangent five pi by twelve, मतलब अल्फा हमें फाइव पाई बाय ट्वेल्व पता है। और अगर आपको थीटा निकालना है जो कि आर्गुमेंट ऑफ जेड होता है, वो भी फाइव पाई बाय ट्वेल्व, क्यों? क्योंकि आपको पता है रियल ऑफ जेड आपका पॉजिटिव है और इमेजिनरी ऑफ जेड भी आपका पॉजिटिव है, तो कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो पोलर फॉर्म क्या होगी आपकी, z is equal to r, ये है रूट टू था, cos alpha plus iota sine alpha, this one. तो first option. Next is if the sides of a triangle ABC, ये दिए है आपको, ये पूछा है, तो आपको कॉस बी और कॉस सी निकालना है बस। कॉस बी होता है a square plus c square minus b square over two a c. Value put करेंगे, ए बी सी आपके पास दिया है sixteen plus eighty sixty four minus thirty six over two into four into eight, तो ये forty four over two into four into eight हो गया। अब अगर आप इसको कैंसिल करेंगे तो ये इलेवन बाय सिक्सटीन आ रहा है। Next cos C, a square plus b square minus c square over two into a b, इसको भी आप सॉल्व कीजिए तो ये हो जाएगा minus of one by four, minus आ रहा है। तो आपको क्या फाइंड आउट करना है, four cos B, cos B eleven by sixteen plus three cos C minus one by four, तो ये हो गया eleven by four minus three by four, तो मतलब लास्ट is eight by four, और एट बाई फोर कितना है आपका two. The number of terms of the geometric series which will make the sum five four six one. A आपका वन है, आर आपका फोर बाय वन है, एस एन आपका फाइव फोर सिक्स वन है। We know that S N is equal to A G P, R N minus one, R minus one, that means five four six one, one four S to power N, R कितना है आपका फोर, फोर माइनस वन थ्री, तो five four six one multiply three plus one, four S to power N, ऐसा हो गया ये। तो अगर मल्टीप्लाई करेंगे आप देन प्लस करेंगे, फोर एस टू पावर सेवन ये होता है which is equal to N is equal to seven. Locus of a point such that the sum of its distances from the these two points is 6. Let P, H, comma K be any point on the locus. Then according to question, PA plus P B equal to six. तो हम ऐसे कर सकते हैं पी ए और ए और पी बी में distance formula, h minus zero का स्क्वायर तो h square plus k minus two का square a square plus b square minus two into a b equal to six, और ये शिफ्ट कर दो माइनस पी वी। यहाँ पे क्या था, ये अंडर रूट होगा डिस्टेंस फॉर्मूला में, सिक्स माइनस और पीबी में भी अंडर रूट होगा, तो करे एच माइनस जीरो का square h square, k plus two का square a square plus b square plus two into a b, और ये भी आपका ऐसे होगा। स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो आपका बहुत सारी चीज कैंसिल हो जाएगी, तो एच स्क्वायर ये सब स्क्वायरिंग कर दीजिए, या ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा eight k minus thirty six is equal to minus twelve और h square plus k square plus four plus four k. अब देखिए अंडर रूट फिर भी रह रहा है तो मुझे फिर से स्क्वायरिंग करनी पड़ेगी। और एक और चीज यहाँ से कॉमन भी ले सकते हैं, कॉमन लेके आप कितना फोर कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा टू के प्लस नाइन, माइनस भी कॉमन ले लिया, इक्वल टू थ्री, और ये हो गया h square plus k square plus four plus four k. That means square कर दीजिए अगेन, तो ये हो जाएगा आपका, ये के कट हो जाएगा, four k square plus eighty one plus thirty six k, three three ज़ा nine, h square plus nine k square plus thirty six, nine four thirty six और फिर थर्टी सिक्स के। फिर से सॉल्व कीजिए, अगर आप फिर से इसको सॉल्व करेंगे, एच एक तरफ के के एच और के को एक तरफ लाइए, तो ये हो जाएगा आपका फाइनली this. और बस रिप्लेस करिए लास्ट में, locus of h k is nine x square plus five y square minus forty five equal to zero, option A. What are the point on x-axis whose perpendicular distance from the line is 4? Length of the perpendicular from point ले लेते हैं कोई x axis पे ये, तो according to question length of the perpendicular line from this point on 4x plus 3y minus 12 is 4. अब परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला पता होगा, ये मैं परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला लगा रही हूँ और ये कितना दिया है, फोर दिया है। Three three square plus four square nine, sorry sixteen plus nine twenty five, that means five. Is that clear? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, four alpha minus twelve by five over four, four alpha minus twelve equal to twenty, alpha minus three equal to five, four common ले लिया था, that means alpha minus three plus minus five.
तो ये अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, एक बार alpha minus three equal to five, एक बार alpha minus three minus five. Alpha की वैल्यू एक बार एट आ गई और एक बार आपका माइनस टू आ गई। दैट मीन्स जो पॉइंट्स है आपके, एक बार eight comma zero and next minus two comma zero. The equation of hyperbola, the length of whose latus rectum is 8 and eccentricity is 3 over root 5. Length of latus rectum is 2b square over a equal to 8, which is equal to, solve कीजिए, इतना हो गया ये। अब हमें पता है b square कितना होता है, a square e square minus one equal to four a, a के यहाँ से गया तो कितना हो जाएगा a, e is three by root five, e square और कितना हो जाएगा nine by five minus one equal to four. That means a into four by five equal to four, a is equal to five. A की वैल्यू फाइव और हमें पता है तो ए स्क्वायर कितना हो जाएगा twenty five and b square equal to four a है, तो आप ए की वैल्यू पुट कीजिए, b square equal to four five ज़ा ट्वेंटी। तो ये भी पता चल गया। The equation of required hyperbola is x square over a square minus y square over b square equal to 1. The solution of the equation, this is what? Y dash means dy by dx, y plus 1 x. Separate variable here, that means dy y plus 1 and dx x. Now integrate log of y plus 1 equal to log of x plus log c. Log m plus log n, log m into n, and here log y plus 1. Log से log cancel, y plus 1 equal to cx. That means y is equal to cx minus 1. Next is, if a vertex of a triangle is 1 comma 1 and the midpoints of the two sides through this vertex is, ये दिए है आपके पास मिड पॉइंट्स। सेंट्रॉइड पूछा है तो सेंट्रॉइड के लिए ये, ये और ये हमें पता चाहिए तभी निकलते हैं। तो सबसे पहले एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू ये निकालना है। तो हम किससे निकालेंगे, with the help of mid point. तो क्या होगा, x one plus x two divide by two equal to, पहला थ्री आ जाएगा, y one plus one divide by two equal to two. Is that clear? तो एक्स वन यहां से कितना आ जाएगा, six minus one five and y one four minus one three. Similarly ये वाला x two plus one divide by two equal to minus one, y two plus one divide by two equal to two. That means x two minus two minus one minus three and y two four minus one three. बस पता चल गया आपके पास। ये है आपका X two minus three और थ्री, और ये है आपका फाइव एंड थ्री। तो आपको पता है सेंट्रॉइड, सेंट्रॉइड क्या होता है? Centroid of the triangle x one plus x two plus x three divide by three, y one plus y two plus y three divide by three, this. तो ये x one y one x two y two और इसको एक्स थ्री वाई थ्री ले लीजिए। तो one plus five minus one divide by three and one plus three plus three divide by three, ये माइनस थ्री था तो that means कितना हो गया six minus three three, three by three one and next seven by three. Next question देखिए, the number of real roots of the equation. अगर इस इक्वेशन में ऐसे लिख दूं ई एक्स की पावर फोर, ई एक्स की पावर थ्री, ठीक है, तो और हम ई एक्स को पुट करेंगे टी, तो ये क्या हो गया t raised power four, t raised power three minus four, t raised power two, t plus one. अब देखिए ये आपकी इक्वेशन है पॉलिनोमियल, तो हमें रूट्स फाइंड आउट करने हैं। इस तरफ क्या equal to zero. I hope roots find out करने आते हैं, नहीं आते तो थोड़ा सा बता देती हूँ। यहाँ सबसे पहले हमें एक वैल्यू टी की ऐसी पुट करनी है कि जीरो आ जाए। तो जब मैंने टी वन पुट किया तब मेरा जीरो आ गया, तो पहला रूट है टी माइनस वन, तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ टी रेस्ट पावर फोर है तो टी क्यूब, और यहाँ क्या है माइनस वन, लास्ट में क्या चाहिए प्लस वन, तो आपको माइनस वन लगाना पड़ेगा तभी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अंदर क्या चाहिए, अंदर चाहिए आपको a t square plus b t. अब इस ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो ए की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, जब इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो टी क्यूब हो रहा है, हो रहा है कि नहीं, that means पहले हमें टी क्यूब का कोएफिशिएंट निकालना है। तो जब हमने ए टी स्क्वायर को टी से मल्टीप्लाई किया तो ए, क्योंकि कोएफिशिएंट ऑफ टी क्यूब निकाल रहे हैं हम, और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो भी टी क्यूब आएगा, that means T cube हमें नेग्लेक्ट करना है। तो वन आया इक्वल टू यहाँ पे टी क्यूब का कोएफिशिएंट कितना है वन, तो ए कितना आया टू। सिमिलरली बी हमें टी इंटू टी से मिलेगा, ठीक है, तो क्या मतलब टी स्क्वायर से, तो b t square that means b और टी स्क्वायर कहाँ से आ रहा है, ए टी स्क्वायर को जब आप वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ए टी स्क्वायर, तो minus a equal to t square का कोएफिशिएंट माइनस फोर है यहाँ पे। I hope आपको क्लियर है। अब वैल्यू पुट करेंगे, यहाँ पे वैल्यू पुट कीजिए minus four plus a, a मतलब टू, तो बी की वैल्यू माइनस टू। तो क्या बन गई ये इक्वेशन, ये इक्वेशन आपकी बन गई टी माइनस वन, तो आएगा ही आएगा ए टी क्यूब, ए क्या है प्लस टू और बी क्या है माइनस टू, क्लियर। अब ये जो क्यूबिक इक्वेशन है इसको सॉल्व करना है, वैसे ही पुट करना है कि आप यहाँ पे कुछ वैल्यू पुट कीजिए टी की, तो टी की वैल्यू कितनी पुट करूंगी मैं, वन, जीरो आ जाएगा। अब अंदर क्या रहेगा t square, t into t cube, t square कितना हो जाएगा टी क्यूब, और लास्ट में क्या है माइनस वन, तो यहाँ ऑलरेडी माइनस है तो लास्ट में यहाँ प्लस वन लगाना पड़ेगा। Is it clear? और अंदर क्या आ जाएगा टी स्क्वायर है तो प्लस ए टी बी टी कुछ भी ले लीजिए। अब आपको ये बी निकालना है, तो ये बी टी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टी से, तो B T square, that means T square का कोएफिशिएंट निकालना है, तो वो B T square minus T square, तो टी स्क्वायर को तो हम क्या करेंगे, नेग्लेक्ट करेंगे, तो बी कितना आ गया मेरा, थ्री आ गया। अब मेरे पास क्या क्या है, एक तो टी माइनस वन है, टी माइनस वन वो ठीक है। नेक्स्ट वाला देखिए T square plus B T plus one, तो हमने क्या किया, बी की वैल्यू कितनी आई, थ्री, तो हम T square plus three T plus one यहाँ पुट करेंगे। आप इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व ही नहीं होगा, ये क्या आएगा, minus B plus minus root five over two, तो ये आपका रियल नहीं है, तो ये नहीं होगा solution. T is equal to क्या होगा, सिर्फ वन होगा। हमने क्या पुट किया था, e raise to power x, तो कितना था टी, अब e raise to power x हमारा टी था, टी कितना आ चुका है वन, तो हमारा जब x zero होगा तभी तो ये सेटिस्फाई हो गए left side right hand side, मतलब अगर हमारा x की वैल्यू ऐसी होगी तभी ये वन is equal to one आएगा, तो सिर्फ कितने Solution है हमारे पास, एक ही रियल Solution है। नेक्स्ट देखिए आपके पास दिया है Solution फाइंड आउट करना है, बस एक देखिए three pi by eight, three pi by eight को हम, मैं ऐसे लिख सकती हूँ pi by two minus pi by eight, solve कीजिए वही आता है। तो अगर मुझे ये यहाँ भी थ्री पाई बाई एट है, यहाँ भी थ्री पाई बाई एट है, तो cos three pi by eight को अगर सॉल्व करूंगी तो ये ऐसे है pi by two minus pi by eight, तो which is cos ninety minus theta sine theta. Same here sine three pi by eight को भी ऐसे लिखूंगी sine ninety minus theta cos theta. Is it clear? तो बस यही करना है आपको। तो cos square pi by eight cos ninety minus theta sine theta and plus sine cube pi by eight as it is sine ninety minus theta cos theta. बस आप कॉमन लीजिए cos pi by eight sine pi by eight, अंदर बचेगा आपके पास cos square pi by eight plus sine square pi by eight which is equal to one. That means आपके पास ये बचा सिर्फ, तो ये कितना होता है आपका, अब आपको वैल्यू पता नहीं होगी तो हम क्या करेंगे, इसको इस वाली इक्वेशन को हाफ से मल्टीप्लाई हाफ से डिवाइड, वाई, क्योंकि फॉर्मूला होता है two sine theta cos theta which is equal to sine two theta. Is it clear? तो ये पाई बाय फोर बन गया, sine pi by four is one by root two which is equal to one over two root two. Next is if the system of linear equations ये दिया आपके पास एंड ए बी सी जो है रियल है, are non zero and distinct, has a non zero solution. Non zero solution मतलब non trivial, has a non trivial solution. यहाँ पे क्या है, non trivial solution.
Is that clear? Has a non zero solution, non trivial solution मतलब, ठीक है। तो नॉन ट्रिवियल Solution मतलब डिटर्मिनेंट क्या होगा आपका, जीरो होगा। ये सब मैंने लिख लिया, इक्वल टू जीरो। आप ऑपरेशन अप्लाई कीजिए R two, R two minus R one and R three पे R three minus R one, तो क्या हो जाएगा ये टू टू ए ए, बाकी जीरो, ये zero, three B minus two B, यहाँ क्या हो जाएगा आपका B minus A, four C minus two A, C minus A equal to zero. अब आपको क्या करना है, डिटर्मिनेंट करना है। तो determinant two three B minus two A, C minus A minus, ठीक है, और क्या हो जाएगा ये B minus A, four C minus two A equal to zero. आप इसको सॉल्व कीजिए, मल्टीप्लाई ही करना है। लास्ट में क्या बचेगा, B C plus A B equal to two A C. Multiply कीजिए लास्ट में ए सी से, डिवाइड, डिवाइड कीजिए लास्ट में ए सी से, तो क्या बचेगा ये B by A plus B by C equal to two, ऐसा हो जाएगा। तो क्या है ये one by A, one by C, two over A B, ये क्या है ए, ए पी में। ए बी सी अगर आपके ए, ए पी में है, ठीक है, one by A, one by B and one by C A P में है। हम क्या करते हैं, बीच वाले का मिडल करते हैं, इस, इसको मैंने सॉल्व किया बस इसकी फॉर्म में। तो ये, ये कब कंडीशन देगा, जब आपका तीन, तीन जो वैल्यू है ए बी सी कब होती है ए पी, जब आपका बीच वाले का double equal to A plus C. तो वही चीज है ये ए प्लस सी, ये ए फर्स्ट और ये लास्ट, और बीच वाले का क्या किया है, डबल किया है। तो first option. Next is the solution of limit, ये दिया है। इसको हम सबसे पहले x की वैल्यू टू पुट करेंगे। आप पुट कीजिए टू, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो बाय जीरो फॉर्म। और अगर zero by zero infinity by infinity form बनती है तो एक और फॉर्मूला है, लेकिन कंडीशन क्या है, जो ये लिमिट है वो फाइनाइट होनी चाहिए, ठीक है। कंडीशन ये है कि लिमिट फाइनाइट होनी चाहिए, तो हम कौन सा रूल अप्लाई करते हैं, लापिताज रूल, जिसमें हम डिफ्रेंशिएट न्यूमिनेटर को अलग कर, अलग से करते हैं और डिनोमिनेटर को भी हम डिफ्रेंशिएट अलग से करते हैं, ठीक है। तो देखिए अब सबसे पहले क्या है, हमें पता है a raise to power x की differentiation, a raise to power x log a, ये पता है। हम डिफ्रेंशिएट करेंगे क्योंकि हमारी जीरो बाय जीरो फॉर्म बनी है, तो a x log a plus ये भी ऐसा ही ए लॉग ए, यहाँ भी कितना होगा लॉग थ्री, और फर्दर एक्स की डिफ्रेंशिएशन तो ये minus one, three minus x की। Similarly minus half three minus x by two, ठीक है, डिफ्रेंशिएट कर रही हूँ l n three log three log a, और यहाँ भी one minus three raised power one minus x log three और फिर से वन माइनस एक्स की डिफ्रेंशिएशन।
तो क्या हो जाएगा ये, अगर लॉग थ्री आप कॉमन लेके कैंसिल आउट कर देंगे और यहाँ पे limit x tends to two भी आ रहा है, तो ये बचेगा three x minus three, three raised power three minus x, और यहाँ पे क्या बचेगा नीचे minus half three minus x by two plus three one minus x. अब देखिए, अब आप फिर से limit x tends to two, limit two put कीजिए तो कितना हो जाएगा ये थ्री का square minus three minus two one, तो ये थ्री ही रहेगा, minus half into three minus one, ठीक है, क्योंकि टू बाई टू वन ही होगा, plus three one minus two minus half. अब आप सॉल्व करेंगे तो ये सिक्स हो जाएगा and next minus one plus two by six, solve कीजिए six by six over minus one by six हो जाएगा। तो that means ये प्लस हो जाएगा क्योंकि माइनस वन है इधर, थर्टी सिक्स। बस सॉल्व करना है इसको लास्ट में। Next is five numbers are in AP whose sum is 25 and product दिया है 2520। One of these five numbers, एक नंबर दिया है पांच में से minus half, then the greatest number among them is. देखिए मैंने हमेशा कहा है कि हमें कैलकुलेशन इजी करने के लिए फाइव नंबर कुछ ऐसे लेने हैं। क्यों? क्योंकि हमारा डी कैंसिल हो जाएगा और हमें फाइव नंबर का सम 25 दिया है which is equal to five A twenty five. A कितना आ गया आपका फर्स्ट टर्म फाइव आ गई। अब प्रोडक्ट दिया है हमें, मतलब इन सब का प्रोडक्ट करना है। तो एक तो ए ये और ये देखिए तो क्या हो जाएगा A square minus four D square, A plus B A minus B, A plus B A minus B का फॉर्मूला सेम here ये, ठीक है, और साथ में ए टू फाइव टू जीरो, ये प्रोडक्ट क्लियर। इसको सॉल्व करेंगे, ट्वेंटी फाइव की ए, ए की वैल्यू डाल दीजिए। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा four D raise to power four one twenty five D square minus one twenty one equal to zero. अब हमें यहाँ क्वाड्रेटिक इक्वेशन फाइंड आउट करनी है, आ चुकी है हमारी, लेकिन मैं अगर इस D raise to power four को ऐसे लिखूं डी स्क्वायर बाय स्क्वायर, इसको कुछ एक टर्म ले लो, एक्स ले लो, ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये four x square minus one twenty five x minus one twenty one. तो अब देखिए आप, मुझे डी फाइंड आउट करना है। अभी फिलहाल तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आएगी, क्या आ जाएगी, तो जो मेरा एक्स है वो दो वैल्यू दे रहा है, एक तो आपकी वन दे रहा है और दूसरी one twenty one by four दे रहा है, ठीक है। It means हमारा जो डी स्क्वायर था, D square is equal to क्या है, एक्स है, तो डी स्क्वायर क्या हो जाएगा, D square equal to A, यहाँ भी D square equal to A डाल देते हैं, तो D square is equal to A नहीं सॉरी एक्स लिया है मैंने, ठीक है, x x यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा? One twenty one by four. तो d कितना आ गया? प्लस माइनस वन, d कितना आ गया? Plus minus eleven by two. अब ये वैल्यू मुझे पुट करनी है, d की चार वैल्यूज आ गई है और a हमारा फर्स्ट टर्म शुरू में हमें पता है फाइव है, लेकिन क्वेश्चन में दिया है कि हमारी एक वैल्यू माइनस हाफ है। तो अगर आप चेक करेंगे d की वैल्यू प्लस वन और माइनस वन डालेंगे तो कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं आ रही है जो माइनस हाफ है। तो दैट मीन्स मैंने इसके लिए चेक किया था, तो d की वैल्यू जब माइनस इलेवन बाई टू है तो मेरे जो नंबर थे a minus two d, a minus d, a, a plus d, a plus two d, ये तो आपका क्या है फाइव है। तो five minus eleven by two, five minus two into eleven by two, और मुझे अब यहाँ भी पता है कि ग्रेटेस्ट वैल्यू पूछिए तो माइनस माइनस प्लस यहाँ पे हो जाएगा five plus two into eleven by two, यही वाली आपकी ग्रेटेस्ट है। बाकी आप चेक कर लीजिए, देखिए फाइव प्लस इलेवन बाय टू ये कितनी आ रही है आपकी सिक्सटीन आ रही है, यही आपका आंसर है। ये कितना आ रहा है ट्वेंटी वन बाय टू, ये फाइव है, ये कितना आ रहा है टेन, फाइव टू ज़ा टेन माइनस हाफ आ गई एक वैल्यू, ठीक है, और ये आपका माइनस सिक्स आ रहा है। तो दैट मीन्स ग्रेटेस्ट वैल्यू कितनी हमारी सिक्सटीन है, जिसमें से एक नंबर माइनस हाफ था, तभी हमने d की वैल्यू माइनस इलेवन बाई टू ही चूज की है। चार में से कौन सी वैल्यू d की चूज करनी थी वो हमें क्वेश्चन से पता चला, क्यों? क्योंकि एक नंबर कितना था माइनस हाफ था। Next is y is equal to y of x is the solution of this differential equation. इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, E y d y by d x minus E y equal to E x. Put E y equal to t, E y d y by d t d x with respect to x, ठीक है, d t by d x. तो ये देखिए ये पूरा हमारा d t by d x हो गया और नेक्स्ट माइनस ये पूरा आपका t है और ये ई एक्स है। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे d t by d x plus यहाँ पे ऐसे इक्वल टू ई एक्स, ये आपका q है, ठीक है, और यहाँ पे p की वैल्यू माइनस वन, साथ में किसके साथ है y, t के साथ है, जो हम किससे डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x plus p y is equal to q. लेकिन हमारा फिलहाल डी वाई डी वाई की जगह क्या है डी टी है, तो बस हमें वह उसी फॉर्म में इंटीग्रल फैक्टर निकालना है। तो कैसे निकलेगा ये integral factor e raise to power p d x, ये हो जाएगा e raise to power minus x. तो y into integral factor q into integral factor, y मेरा फिलहाल t है, इंटीग्रल फैक्टर ये है, q आपका e रेस टू पावर x है, ये आपका इंटीग्रल फैक्टर है, e raise to power zero हो जाएगा जिसकी इंटीग्रेशन x होगी, और यहाँ पे t e raise to power minus x। तो वापस t की वैल्यू पुट कीजिए जो हमने सब्सटीट्यूट की थी, ये ऐसे हो गया x plus सी। अब आपके पास कंडीशन है y zero is equal to zero, तो ये zero zero equal to x, x भी आपका जीरो है, तो c कितना आ गया आपका one, e raise to power zero one होता है। आपसे पूछा है y of one कितना हो जाएगा, e raise to power this one, ठीक है, e raise to power y minus x is equal to x plus c ऐसा दिया है, तो ये हो जाएगा e raise to power y minus x is one और c is one, तो e raise to power y minus one equal to two. तो अगर हम लास्ट में e is equal to y equal to निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, ये y minus one equal to log two, ठीक है, और last y is equal to log two plus one. ये है हमारा solution. Next is the value of cosec. Cosec की वैल्यू आपको पता होगा, cosec minus theta minus cosec theta, तो ये हो जाएगा माइनस कोसेक, और इसको तोड़ दीजिए थ्री सिक्सटी इंटू फोर ऐसे हो जाएगा, और विच इज इक्वल टू किसके इक्वल है, कोसेक थर्टी डिग्री। तो ये हुआ आपका कोसेक थर्टी डिग्री हो गया, which is equal to two. Next the solution of the following system of inequalities. ये आपके पास इनइक्वालिटीज दी है। पहले देखिए हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, minus eight minus x by four greater than equal to one plus x by three. तो अब आप एलसीएम ले लीजिए, twenty four minus three x greater than equal to four plus four x, twenty four minus four twenty eight greater than x greater than equal to four x plus three x seven x, minus four greater than equal to x, that means x less than equal to minus four. एक ये बनी। दूसरी देखिए इस इक्वेशन से three minus x less than four x minus twelve, that means fifteen less than five x, three less than x, it means x greater than three. तो अगर आप इस फर्स्ट इक्वेशन और इस इक्वेशन को देखेंगे कैसा x की वैल्यू थ्री से बड़ी और less than equal to minus four है, कोई ऐसी वैल्यू, तो no common solution, that means none of this. Next is the solution of this equation. First of all convert cot inverse x into tangent inverse x. क्यों? क्योंकि फिर tangent inverse x plus cot inverse x का क्या होता है, फॉर्मूला होता है। तो हम क्या करेंगे, tangent inverse x, x is this and plus tangent inverse, reverse उल्टा कर दो इसको, बस हो गया ये। तो फॉर्मूला लगेगा tangent inverse a minus A plus B over one minus A into B, ऐसे है। Is that clear? तो आपका क्या हो जाएगा, अगर आप इसको सॉल्व करेंगे एलसीएम एलसीएम करने के बाद ये हो जाएगा two x square minus x plus one over x x minus one into x raised power minus one. Solve कीजिए ये प्रॉपर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका फाइनल जो आएगा two x square minus x plus one और seven x minus seven which is equal to two x square minus eight x plus eight equal to zero. Final जो आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन है x square minus four x plus four equal to zero, two two ज़ा फोर, तो x की वैल्यू टू एंड टू, तो मतलब x की value two. Next is the acute angle of intersection of the curves. हमें क्या करना है, एंगल निकालना है तो स्लोप निकालना पड़ेगा। यहाँ पे dy by D x निकालिए, पहले वाले में dy by d x two two ज़ा फोर साइन एक्स, साइन एक्स की फर्दर कॉस एक्स, और एट पाई बाई सिक्स तो ये हो जाएगा four sine pi by six is this, cos pi by six is this, ठीक है। ये आएगा आपका सॉल्व करके स्लोप ऑफ, स्लोप आएगा एम वन ले लो उसको, और ये इस वाली इक्वेशन को भी सॉल्व कीजिए तो ये हो जाएगा आपका minus root three m two. Is that clear? Formula क्या होता है, tangent theta equal to m one minus m two one plus m one m two. तो tangent theta root three plus root three one plus root three multiply root three two root three one minus three, that means solve कीजिए तो कितना हो जाएगा रूट थ्री और नेगेटिव टेंजेंट थीटा ऐसा है इक्वल टू। अब आपको पता है theta is equal to root हटा दीजिए तो नेगेटिव पॉजिटिव ही रहेगा, मॉडुलस जो हटा देंगे आप तो पॉजिटिव ही रहेगा, tangent inverse root three which is equal to pi by three, तो पाई बाय थ्री आपका आंसर। नेक्स्ट दिया है आपके पास mean and variance of a random variable x having a binomial distribution, ये दिए है। मीन क्या होता है N P equal to four और वेरिएंस क्या होता है N P Q equal to two, given दिया है। एन पी आपको फोर दिया है, यहाँ पुट करेंगे तो क्यू आपका हाफ आएगा। We know that P plus Q equal to one, तो पी आपका, पी भी आपका हाफ आएगा। यहाँ पुट करेंगे एन इंटू हाफ फोर, तो एन कितना आ गया एट। अब we know that हमें फॉर्मूला क्या पता है, P of x is equal to R N C R P की पावर आर, क्यू की पावर एन माइनस आर, ये होता है फॉर्मूला। तो हम क्या, हमें क्या है, eight C R is one, ये दिया है one, P half one, Q B half, N minus R, eight minus one seven, तो ये होता है एट और ये हो गया इतना। आप सॉल्व कीजिए, वन बाय थर्टी टू आपका final answer. Next is sum of all natural numbers lying between hundred and thousand which are multiple of five. तो numbers are one zero five, one hundred ten, one one five, nine nine five. हमें क्या करना है, ए एन हमें पता है, ए एन इतना है one, A N nine nine five, A plus N minus one D, ठीक है। तो ये सॉल्व करेंगे आप, eight ninety by five plus one equal to N, N is one seventy nine. तो हमें क्या पूछा है, sum of all natural number lying between thousand and hundred, hundred and thousand. तो ये one seventy nine by two N by two, A plus L, L या फिर A N, one seventy nine by two multiply by, ठीक है, सॉल्व कीजिए nine eight four five zero. Next दिया है for what value of x is the matrix A is a skew symmetric. देखिए ये स्क्यू सिमेट्रिक कंडीशन दी है आपके पास और एक्स की वैल्यू पूछी है। हमें पता है स्क्यू सिमेट्रिक, देखिए क्या है ये A one two minus of A two one, similarly A one three minus of A three one. अगर आपको स्क्यू सिमेट्रिक की डेफिनेशन पता है तो आपको क्वेश्चन ये आ जाएगा A one two minus of A two one या A one three minus of A three one, ऐसे A two three minus of A three two. तो आपके पास क्या दिया था, एक्स कहाँ पे है, ए थ्री वन पे है, एक्स है आपका which is equal to minus of A one three, तो x is equal to minus two, one three पे कितना है, टू है। तो ये आपकी स्क्यू सिमेट्रिक की डेफिनेशन होती है। लास्ट क्वेश्चन है the eigen vectors of the matrix A. ये मैट्रिक्स दिया है, आइगन वैल्यूज निकालनी पड़ेगी पहले, फिर आइगन वेक्टर्स निकलेगा। आइगन वैल्यू निकालने के लिए क्या करते हैं हम, A minus lambda I determinant equal to zero, ये करैक्टरिस्टिक्स वैल्यू भी बोलते हैं इसको। तो हमें क्या करना है, ए को लैम्डा आई से सब्ट्रैक्ट करना है। लैम्डा मतलब आई, आई मतलब आइडेंटिटी, तो और आपको पता है कि लैम्डा होगा तो ऐसे ऐसे आएगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स। इसको सब्ट्रैक्ट करना है ए से, तो क्या हो जाएगा, three minus lambda one one two, four minus lambda two one one and three minus lambda. ठीक है, डिटर्मिनेंट करना है, जीरो इक्वल टू जीरो है, और डिटर्मिनेंट आप कैसे करेंगे अब, अब इसको थोड़ा ऑपरेशन लगाते हैं पहले इजी करने के लिए। R two plus R one plus R three, ये हम ऑपरेशन लगाएंगे आर वन पे। तो देखिए क्या हो जाएगा, अगर आप R one R two R three, two three और वन, सिक्स माइनस लैम्डा, यहाँ भी सिक्स माइनस लैम्डा, ये भी सिक्स माइनस लैम्डा, तो सिक्स माइनस लैम्डा अगर हम कॉमन लेते हैं तो वन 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 यहाँ बचेगा, two four minus lambda, two one one three minus lambda, ऐसे होगा। फिर ऑपरेशन लगाइए सी टू पे C two minus C one और सी थ्री पे C three minus C one, तो ये हो जाएगा one zero zero two minus two lambda zero zero one zero two minus lambda, ये हो गया। अब इजी हो गया थोड़ा सा, two minus lambda two minus lambda common लेना है C two and C three से, तो six minus two, two minus lambda का होल स्क्वायर, अंदर बचेगा one zero zero two one zero one zero one. अब हम इसका डिटर्मिनेंट करेंगे, तो ये क्या है, six minus lambda two minus lambda का स्क्वायर, ये वन ही आएगा, वन माइनस जीरो, तो क्या हुआ ये लैम्डा की वैल्यू सिक्स और लैम्डा की दो और वैल्यू टू एंड टू। ये है आपकी आइगन वैल्यूज। क्योंकि आइगन वेक्टर्स निकालने के लिए आइगन वैल्यू की जरूरत होती है, तो पहले हमें ये निकालना पड़ा। तो हमारे पास एक बार लैम्डा सिक्स है, एक बार लैम्डा टू है, ठीक है। तो क्या करते हैं आइगन वैल्यूज निकाल वेक्टर निकालने के लिए, A minus lambda I X equal to zero, lambda की वैल्यू सिक्स पुट करके देखते हैं, तो ए माइनस सिक्स आई, अब लैम्डा की जगह सिक्स है और एक्स एक्स वाई जेड है, तो ए कितना था आपका, आपने क्या करना है, ये जो है इसमें लैम्डा की वैल्यू पुट करनी है, तो three minus six one one two four minus six ऐसे, तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा minus three one one two minus two two one one minus three, और एक्स वाई जेड ये मैट्रिक्स है, X Y Z equal to zero matrix. अब हमें क्या करना पड़ता है आइगन वेक्टर्स निकालने के लिए, जो ये डायगोनल एलिमेंट्स है इसके नीचे वाले जितने भी एलिमेंट्स है वो हमें जीरो लाने हैं किसी तरह। तो सबसे पहले तो मैं सी वन और सी थ्री का इंटरचेंज करूंगी। क्यों ऐसा किया देखिए, पहले था वन टू माइनस थ्री, ये ऐसे ही रहेगा, और माइनस थ्री टू वन, ताकि मैं यहाँ पे सी वन पे ऑपरेशन लगा सकूं। तो फर्स्ट ऑपरेशन आपका है या आर वन पे, तो आर वन आर टू पे लगाऊंगी, R two minus two R one और R three R three plus three R one, ये आपको ऑपरेशन लगाना है। तो क्या हो जाएगा ये?
अब फिर से मुझे ऑपरेशन लगाना पड़ेगा R three, R three plus R two. क्यों? क्योंकि मुझे अभी भी ये जो फोर है मेरा वो जीरो नहीं आया है। हो गया। अब आपके डायगोनल एलिमेंट्स से जो डायगोनल एलिमेंट्स है ये वाले, उससे नीचे जितने भी आपके एलिमेंट है वो जीरो आ चुके हैं। तो अब क्या करेंगे हम, x plus y minus three z equal to zero minus four y plus eight z equal to zero. यहां से क्या निकला, y is equal to two z. तो इसको यहां पुट कर दीजिए, that means x plus two z minus three z equal to zero. तो ये हो जाएगा x minus z equal to zero, x is equal to z. तो let z is equal to one ऐसे ही लेते हैं ना, तो y कितना हो गया two into z, two into one, और z is equal to x, तो x भी कितना आ गया वन। तो आपकी जो आइगन वेक्टर है वन टू और वन। अब देखिए ऑप्शन में हमारा लैम्डा इज इक्वल टू आप टू से भी चेक कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन है हमारा ऐसा तो हम यहीं पे रोक देंगे वन टू और वन। चलिए आज के लिए इतना ही। डेली प्रैक्टिस कीजिए और क्विज भी अटेम्प्ट कीजिए, बाकी वीडियो को शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा और लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you very much.